स्वतंतरता दिवस पर सीम नितीश कुमार ने बड़ा एलान किया है बिहार सरकार 12,00,000 नौकरी और 34,00,000 रोजगार देगी सीम ने कहा हमने 2022 में 10,00,000 नौकरी देने के बाद कही थी जिसमें से 5,16,000 नौकरी सरकार दे चुकी है दो लाह की प्रकिरिया पूरी की जा चुकी है अब अगले साल विदान सभा चुनाव से पहले सरकार 10 की जगा 12,00,000 नौकरी देगी इसी तरह हमने 10,00,000 रोजगार के बाद कही थी 4 साल में 24,00,000 रोजगार दिया है अब और 10,00,000 रोजगार देने का लक्ष रखा गया है यानि चुनाव से पहले हम 34,00,000 रोजगार देने जा रहे हैं बदादे मुक्य मतरी ने पटना के गांधे मैदान में तिरंगा फेहराने के बाद ये गोशड़ा की है उन्होंने 18 बार जंडा फेहरा कर बिहार में सबसे जादा बार तिरंगा फेहराने का रेकॉर्ड बनाया है इसके साथ ही उन्होंने सरकार की उपलब्धियां गिनवाई और लालुक परिवार पर कंज कसते हुए कहा कि कुछ लोग अपनी पत्नी को ही सीम बना देते हैं परिवार से आगे बढ़ते ही नहीं है कभी पत्नी कभी बेटा बेटी के बारे में ही सोचते रह जाते हैं हमने वर्ष 2006 में विस सुबैंक से कर्ज लेकर राज्ज में स्वयंग साहता समू का गठन किया और उसमें महिलाओं को जीविका नाम दिया तक अब स्वयंग साहता समू के संख्या 10,54,000 हो गई है और इसमें जीविका दीदियों के संख्या 1191,00 हो गई है और आप इसी तर्ज पर सहरी 6 में भी स्वयंग साहता समू का गठन सुरू करा दिया गया राज्जी के युवाओं को सरकारी नौकरी इम रोजगार उपलब्द कराय जा रहा है वर्ष दोहजार बीस में साथ मिश्य दो के तह दस लाख नौकरी दस लाख रोजगार देने के बारे में तैक किया गया यहां भी एक साल हम कह रहे थे आपनों को बता रहे थे आप जरा देख लिजे कितना बड़ा है कुछ लोग इसे ही बोल देता है हम लोग सुरू से कर रहे है अब बीच में कोई हमनों के साथ आ गया तो इधर उधर बोलते रहता है तो जरा जान लिजे पूरा यह जो सुरूर किया गया अभी तो पांच लाख सोलह हजार को को सरकारी नौकरी दी जा चुकी है लेकिन इसके अत्रिक्त लगभग दो लाख पदों पर न्योक्ति प्रक्रिया पूरी हो गई है